हिमाचल प्रदेश कॉंग्रेस ने आगामी नगर निगम और विधान सभा चुनावों के लिए कमर कसली है इन चुनावों में कॉंग्रेस ने भाजपा को शिकस्त देने के लिए रणनीती बनाना शुरू कर दी है वरिष्ठ नेताओं के साथ कमेटियों का गठन किया जा रहा है वहीं कॉंग्रेस ने नगर निगम चुनाव पार्टी चिन्ह पर करवाने के सरकार के फैसले का भी स्वागत किया है हिमाचल प्रदेश में 2022 में कॉंग्रेस भाजपा के मिशन डिलीट को लेकर कारे करेगी जिसके लिए रणनीती बनाना शुरू कर दिया गया है ये बात कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप सिंगर आठोर ने शिमला में मीडिया से बाचीत के दौरान कही कुलदीप सिंगर राठोर ने कहा कि कॉंग्रेस ने अब्जव कमेडी बनाई है जिसमें पार्टी के वरिष्ट नेताओं को जगह दी गई है और उनके मार्ग दर्शन से अगामी चुनाओं को लेकर रणनीती बनाई जाएगी उनने कहा कि प्रदेश में होने वाले नगर निगम और आगामी 2022 के विधान सभा के चुनाओं में भाजपा को हटाने के लिए कॉंग्रेस मजबूती के साथ काम करेगी कुलदीब सिंगर राठोर ने कहा कि भाजपा मिशन रिपीट की बात कर रही है लेकिन कॉंग्रेस अब भाजपा के मिशन डिलीट को लेकर कारे करेगी और सत्ता से उखाड फेंगेगी अगामी 2022 में प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार बनाई जाएगी कुलदीब सिंगर राठोर ने इस तोरा नगर निकम चुनाव को पार्टी चिन पर करवाने के प्रदेश सरकार के कैबिनिट में लिए गए फैसले का भी स्वागत किया मंत्री मंदल की बैटिक मंद्रे ने लिया है कि जो नगर निकम के चुनाव होने जा रहे हैं यह चुनाव पार्टी चिन पर होंक पर है मैं इस फैसले का सवागत करता हूं क्योंकि हमारा यह यह जआनवाव रहा एक कि जो हमारी नगर पंचायत और नगर परिशतों के चुनाव हुए उसमें पिछले गरवाजे से जो है भारती अजनता पार्टी ने अपने लोगों को बठाने का रियास किया और जो दूसरे दलों से लोग आए, कॉंग्रिस पार्टी से आए या इंडिपेंडेंट आए उन्हें पदों से नवाजा और लोगतंतर की तमाम मर्यादाओं का हनन किया इन नगर निकम के चुनाव में कॉंग्रिस पार्टी पूरी ताकत से उत्रेगी कॉंग्रिस पार्टी की जो पॉलिटिकल अफेर्स कमेटी है और हमारी जो कॉडिनेशन कमेटी है इन कमेटियों में हमारे जो पूरो मुख्य मंतरी हमारी शिरी वीर बते सिंग जी वो भी शामिल है हमारे जो पूरो पार्टी के अध्यक्ष है वो भी शामिल है और पार्टी क हमारे जो महत्वपूर्ण और वरिष्ट नेता हैं उनकी ये कमेटी बनी है इस कमेटी की ध्यक्षता जो है हमारे राष्टिय ब्रभारी मानिय शिरी राजी शुक्ला जी कर रहे हैं इस कमेटी में हम जो है तफसील से चर्चा करेंगे कि जो आने वाले हमारे नगर निगम के चुनाओ है या ये कुप चुनाओ सुजानपूर में फत्यपूर में होने वाला है और दूसरा जो विधान सभा के चुनाओ भी अब नजदीक आते जा रहे हैं इन विधान सभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस पार्टी को किस डंक से त्यारी करनी है इसे लेकर भी जो है त पूर्टी चैनल शिम्ला